हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस वीडियो में। मैं हूं संदीप यादव, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel high tech nurse. तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आने वाले इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं सभी एग्जाम्स के लिए। जैसे कि आने वाली AIIMS ऋषिकेश के एग्जाम हो, चाहे AIIMS दिल्ली जो कंबाइंड AIIMS का एग्जाम होने वाला है उसकी जो हो एग्जाम, या फिर जो नागपुर और पटना के अंदर अभी अभी रिसेंटली जो वैकेंसी आई है उनके लिए भी इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलेंगे। और JIPMER में जो एग्ज़ाम होने वाला है, JIPMER के दो एग्ज़ाम हैं, उसके लिए भी इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए आपको कंप्लीट देखना है। एक एक क्वेश्चंस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है, क्योंकि एक नंबर ही आपका आपकी सफलता तक पहुंचाता है। तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना है, कंप्लीट देखना है। ऐसे ही मैं इसको कंटिन्यू बढ़ाते हुए आपके लिए कंप्लीट एक मतलब सीरीज़ कंप्लीट करूँगा। तो इसमें जो भी क्वेश्चंस होंगे कम से कम आपको हज़ार क्वेश्चन इसके रिलेटेड मिलेंगे। तो आपको चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना है ताकि नए वीडियो डलते ही आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो अब मैं बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट कर रहा हूँ, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से लेके। तो इसके अंदर फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, द रेडियस इज लोकेटेड. इसके अंदर पूछा गया है रेडियस इज लोकेटेड, मतलब रेडियस बोन कहाँ पे प्रेजेंट होती है। तो ऑप्शन ए है इसके अंदर in the upper part of arm, arm के अपर पार्ट के अंदर, on the thumb side of the lower arm, lower arm के अंदर जो थंब की साइड होती है उस साइड में होती है, on the little finger side of the lower arm, जो लोअर आर्म की लिटिल फिंगर होती है, छोटी उंगली होती है, उसकी साइड में होती है, एंड ऑप्शन डी है यहाँ पे at the shoulder arm, shoulder arm के पास में होती है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा रेडियस बोन होती है जो thumb side of the lower arm, option B यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इसका। और जो अल्ना, जो रेडियस और अल्ना दो बोन होती है आर्म के अंदर, लोअर आर्म के अंदर, तो जो रेडियस बोन होती है वो होती है थंब साइड में, और जो अल्नार बोन होती है, अल्ना बोन होती है वो होती है लिटिल फिंगर की साइड में। Next question, question number two, antibodies are produced by, antibody किसके द्वारा प्रोड्यूस होती हैं? तो जो एंटीबॉडी होती हैं वो प्रोड्यूस होती हैं option A plasma cell, option B lymphocytes, option C erythrocyte and option D basophils. तो आपको ये तो पता ही होगा, जो ये तीन दिखाई दे रहे हैं ये, ये प्लाज्मा सेल और इनके अलावा ये तीन जो सेल दिखाई दे रही हैं लिम्फोसाइट, इरिथ्रोसाइट, बेसोफिल्स, तो जो ये हैं ये डब्ल्यूबीसी के ही पार्ट होते हैं, डब्ल्यूबीसी के अंदर इनको काउंट किया जाता है। तो जो एंटीबॉडी होती है वो प्रोड्यूस होती है लिम्फोसाइट्स के द्वारा, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Question number third, Normally respiratory centre is situated by, sorry दोस्तों स्टिमुलेटेड बाय, तो जो रेस्पिरेटरी सेंटर होता है वो किसके द्वारा स्टिमुलेट होता है? ऑप्शन ए ऑक्सीजन के द्वारा, ऑप्शन बी ब्लड की पीएच के द्वारा, ऑप्शन सी कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा and option D lactic acid के द्वारा। तो इसके राइट आंसर की बात की जाए तो जो रेस्पिरेटरी सेंटर होता है, रेस्पिरेटरी सेंटर जो स्टिमुलेट होता है वो होता है कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा, सी ओ टू के द्वारा। जैसे सी ओ टू के संपर्क में अप, अपन आते हैं तो तुरंत जो रेस्पिरेटरी सेंटर होता है वो स्टिमुलेट हो जाता है और रेस्पिरेशन रेट बढ़ जाती है, जो कि नॉर्मल होती है। बारह से बीस भी आपको देखने को मिल जाएगी और सोलह से बीस भी आपको देखने को मिल जाएगी, तो ये आपको ध्यान रखना है। Question number four, the type of muscles found in the visceral organs and blood vessels is called. जो विसरल ऑर्गन्स होते हैं उसके अंदर जो मसल्स पाई जाती है वो कौन सी पाई जाती है और उसको क्या बोलते हैं? तो option A voluntary muscles, option B cardiac muscles, option C myocardium and option D involuntary muscles. तो इसके राइट आंसर की बात की जाए तो वो होगा right answer option D. Visceral organ होते हैं जो बॉडी के हमारे, जिनको वाइटल ऑर्गन भी बोलते हैं विसरल ऑर्गन को, तो उसके अंदर जो मसल्स पाई जाती है वो पाई जाती है इनवॉलेंट्री मसल्स, जो कि अपने आप ही है, किसी अपने कंट्रोल में नहीं होती है। Question number five, in human body unoxygenated blood is purified by. Human body के अंदर जो अनऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो किसके द्वारा प्यूरिफाई किया जाता है? ऑप्शन ए हार्ट के द्वारा, ऑप्शन बी लंग्स के द्वारा, ऑप्शन सी लीवर के द्वारा एंड ऑप्शन डी किडनी के द्वारा। दोस्तों आपको ये क्वेश्चन बहुत ईजी लग रहे होंगे, लेकिन यही एग्जाम के अंदर गलत हो जाते हैं, इसलिए आपको देखना जरूर है वीडियो को कंप्लीट एंड तक बिना स्किप किए। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, जो अनऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो लंग्स के द्वारा प्यूरिफाई किया जाता है। Question number six, all micro organism are, मतलब जो ऑल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्या होते हैं, कहाँ से आते हैं? फॉर्म स्पोर्स, स्पोर्स के फॉर्म होते हैं। Option B have a waxy coating, जो वैक्स, जो मतलब वैक्स जो खराब पदार्थ होते हैं उनको बोलते हैं। Option C are protoplasm consisting of protein and option D है अडेप्ट टू एडवर्स एनवायरनमेंट। तो इसके राइट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, are protoplasm consisting of protein. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो प्रोटीन के ही कंसिस्टिंग पदार्थ होते हैं।
Question number seven, which of the following bone is largest bone in human body. Human body के अंदर लार्जेस्ट बोन कौन सी होती है? तो ऑप्शन ए है tibia, option B radius, option C femur and option D humerus. तो ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, सभी को आता है। फीमर जो कि जांघ की बोन होती है वो सबसे लंबी बोन होती है और स्ट्रॉन्गेस्ट होती है। Question number eight, factors influencing inhibition of growth and destruction of micro organism include. जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को कम करते हैं उनको क्या बोलते हैं, किस किस के द्वारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंट्रोल होते हैं? तो कौन कौन से फैक्टर होंगे वो? Temperature and contact, option B absence of organic material, option C time and option D spore formation. तो ये चार इसके अंदर फैक्टर्स दिए गए हैं और आपको ऑप्शन में दिया गया है। तो इसके अंदर राइट आंसर कौन सा होगा वो आपको बताना है। तो जिसका राइट आंसर होगा वो होगा A B and C, option D यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो तीन पे डिपेंड करते हैं, टेम्परेचर और कॉन्टैक्ट पे डिपेंड करते हैं, एब्सेंस ऑफ ऑर्गेनिक मटेरियल पे डिपेंड करते हैं और इसके टाइम ड्यूरेशन पे भी डिपेंड करते हैं, स्पोर फॉर्मेशन पे डिपेंड नहीं करते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Question number nine, which part of body is affected in typhoid. Typhoid के अंदर बॉडी का कौन सा पार्ट अफेक्ट होता है? टाइफॉइड एक तरह का फीवर होता है, तो फीवर है जो कौन से पार्ट को अफेक्ट करता है? तो option A lungs, option B intestine, option C liver and option D pancreas. तो इसका राइट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि टाइफाइड को एंटायर फीवर भी बोलते हैं, इंटेस्टाइनल फीवर भी बोलते हैं। Question number ten, next question है, vitamin essential for coagulation of blood. Blood coagulation के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है? तो ये भी बहुत ही इजी क्वेश्चन होगा आपके लिए। विटामिन के यहाँ पे राइट आंसर माना गया है और होता भी विटामिन के ही है, जो कि आप सभी को पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, question number eleven, in the complex sense of vision the image of an object focused on the retina and is transmitted to the brain. जो रेटिना पे फोकस होता है इमेज, वो ब्रेन के पास जो ट्रांसफर होता है वो कैसे होता है? तो ब्रेन के पास कैसे जाता है? जैसे आई के द्वारा आंख से जो रेटिना जो पर्दा होता है पीछे, वहाँ पे जो फोकस पड़ता है इमेज का, जो भी हम देखते हैं वो डायरेक्ट ब्रेन के पास जाता है, तो वो कैसे जाता है इसके अंदर यही पूछा गया है। ऑप्शन ए कॉर्निया के द्वारा, ऑप्शन बी ऑप्टिक नर्व के द्वारा, ऑप्शन सी लेंस के द्वारा एंड ऑप्शन डी आयरिस के द्वारा। तो यहाँ पे राइट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्टिक नर्व के द्वारा ही ये ब्रेन के पास पहुँचता है।
Question number 12, volume remaining in the lungs and airways following a maximum expiratory efforts is known as. तो दोस्तों इस क्वेश्चन को आपको समझना है कि इसके अंदर क्या पूछा गया है। इसके अंदर पूछा गया है कि volume remaining in the lungs, जो लंग्स के अंदर वॉल्यूम यानी कि जो मात्रा बच जाती है, एंड एयरवेज और उसके एयरवेज के अंदर मैक्सिमम एक्सपिरेटरी यानी कि फुल फोर्स के साथ अगर हम श्वास को छोड़ दें और उसके बाद भी जो वॉल्यूम बच जाती है लंग्स के अंदर और उसके एयरवेज के अंदर, तो उस इफर्ट्स को क्या बोलते हैं, उसको क्या बो-, क्या बोलते हैं बचे हुए वॉल्यूम को। तो option A residual volume, option B total capacity lungs capacity, option C vital capacity and option D tidal capacity. तो इसके राइट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, रेजिडुअल वॉल्यूम, बचा हुआ वॉल्यूम बोलते हैं उसको। तो ये थे 12 नंबर का क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अब। Question number 13, if pericardial fluids exceed above 50 M L this is known as. जो पेरिकार्डियम होती है, हार्ट के चारों तरफ पेरिकार्डियल जो लेयर होती है, उसके अंदर अगर फ्लूइड 50 एम एल से ज़्यादा हो जाए तो उसको क्या बोलते हैं? तो ऑप्शन ए यहाँ पे होगा पेरिकार्डियल एडिमा, ऑप्शन बी यहाँ पे होगा पेरिकार्डियल ट्रांसड्यूट, ऑप्शन सी यहाँ पे होगा cardiac tamponade and option D यहाँ पे होगा कार्डियक अस्थमा। अब इसके राइट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, pericardial transudate, transudate, pericardial transudate. Question number 14, thyroid gland is present in. जो थायराइड ग्लैंड होती है वो कहाँ पे प्रेजेंट होती है? ऑप्शन ए चेस्ट के अंदर, ऑप्शन बी बैक के अंदर, ऑप्शन सी एब्डोमेन के अंदर एंड ऑप्शन डी नेक के अंदर। तो ये क्वेश्चन आपको पता होगा, थायराइड ग्लैंड और पैराथायराइड ग्लैंड ये दोनों ही नेक के अंदर प्रेजेंट होती हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Question number 15, many childrens, sorry दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 15 है यहाँ पे, many childrens with tonsillitis develop ear infection, this is because the ear and throat are connected by the. इसके अंदर पूछा गया है कि बहुत से बच्चों को टॉन्सिलाइट, टॉन्सिलाइटिस होने के बाद ईयर का इन्फेक्शन हो जाता है, क्योंकि जो ईयर और थ्रोट है वो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं किसके द्वारा? ये पूछा गया है कि ईयर और थ्रोट किसके द्वारा एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं। तो ऑप्शन ए यहाँ पे लैरिंग्स है, ऑप्शन बी यहाँ पे यूस्टेशियन ट्यूब है, ऑप्शन सी यहाँ पे एपिग्लोटिस एंड ऑप्शन डी है इसोफेगस। ये क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, यूस्टेशियन ट्यूब के द्वारा एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं।
Question number 16, smooth muscles tissue is located in. जो स्मूथ मसल्स टिश्यू होते हैं वो कहाँ पे लोकेटेड होते हैं? ऑप्शन ए स्टोमक के अंदर, ऑप्शन बी यूरिनरी ब्लैडर के अंदर, ऑप्शन सी यहाँ पे इंटेस्टाइन होगा एंड ऑप्शन डी यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव। तो इसके राइट आंसर की बात की जाए, जिसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, जो स्मूथ मसल्स टिश्यू होते हैं वो इंटेस्टाइन के अंदर प्रेजेंट होते हैं। Next question, question number 17, the respiratory centre is located in the part of brain. जो रेस्पिरेटरी सेंटर होता है वो ब्रेन के किस पार्ट के अंदर लोकेटेड होता है? Option A medulla, option B thalamus, option C mid brain and option C option D cerebellum. तो जो रेस्पिरेटरी सेंटर की बात की जाए तो रेस्पिरेटरी जो सेंटर होता है वो ब्रेन के अंदर मेडुला वाले पार्ट के अंदर सिचुएटेड होता है। जैसे कि ये यहाँ पे अपने ब्रेन की बात की जाए तो ब्रेन के अंदर ये पार्ट बटे हुए होते हैं। तो यहाँ पे जो ये पार्ट आता है ऐसे करके, यहाँ पे जो मेडुला ओब्लांगाटा होता है यहाँ पे ही रेस्पिरेटरी सेंटर होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। Question number 18, power house of the cell is. Cell का पावर हाउस किसे बोला जाता है? तो ऑप्शन ए यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया, ऑप्शन बी यहाँ पे न्यूक्लियस होगा, option C Golgi bodies and option D cell wall. तो जो power house of the cell, कोशिका का शक्तिगृह, वो माइटोकॉन्ड्रिया को बोला जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। Question number 19, water is mostly absorbed from the digestive tract in the. तो जो वाटर का एब्जॉर्प्शन डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के अंदर सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है? ऑप्शन ए इसोफेगस के अंदर, ऑप्शन बी स्टोमक के अंदर, ऑप्शन सी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर and option D large intestine के अंदर। तो इसके राइट आंसर की बात की जाए तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर वाटर का सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन होता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के अंदर। तो ये क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है। वाटर का सबसे ज़्यादा एब्जॉर्प्शन डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के अंदर लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर होता है। Question number 20, the breakdown products of haemoglobin. Haemoglobin products का ब्रेकडाउन होना क्या कहलाता है? तो ऑप्शन ए फॉस्फोलिपिड के द्वारा होता है, ऑप्शन बी बाइल पिगमेंट्स के द्वारा, ऑप्शन सी फिब्रिन के द्वारा एंड ऑप्शन डी प्रोथ्रोम्बिन के द्वारा। तो जो हीमोग्लोबिन का ब्रेकडाउन होता है वो होता है ऑप्शन बी बाइल पिगमेंट के द्वारा हीमोग्लोबिन का ब्रेकडाउन होता है।
Next question, question number 21, thyroid is effective only in the presence of. जो थायराइड होता है वो किसकी प्रेजेंस में ही इफेक्टिव काम करता है? ऑप्शन ए कैल्शियम की में, ऑप्शन बी आयोडीन की, option C potassium and option D sodium. तो यहाँ पे राइट आंसर की बात की जाए तो ये होता है ऑप्शन बी आयोडीन। इसलिए बोला जाता है कि आयोडीन युक्त नमक खाओ, क्योंकि आयोडीन की प्रेजेंस में ही थायराइड इफेक्टिवली वर्क करता है, वरना घेंघा रोग हो सकता है। Question number 22, largest internal organ of human body is. Human body का लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन कौन सा होता है? Option A liver, option B lungs, option C kidney and option D heart. तो जो लार्जेस्ट ऑर्गन की बात की जाए तो वो होता है यहाँ पे option A liver. Internal organ के अंदर लार्जेस्ट ऑर्गन होता है वो लीवर होता है। Question number 23, the normal pH of body fluids is. Body fluid का नॉर्मल पीएच कितना होता है? तो ये भी आप सभी को पता होगा, 7.35 टू 7.45 एक्यूरेट आंसर होता है। ये वाला ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो जाएगा। Question number 24, prothrombin is produced by. Prothrombin किसके द्वारा प्रोड्यूस होता है? तो ऑप्शन ए ब्लड के द्वारा, ऑप्शन बी लीवर के द्वारा, ऑप्शन सी ओवेरी के द्वारा एंड ऑप्शन डी स्प्लीन के द्वारा। तो प्रोथ्रोम्बिन की बात की जाए तो प्रोथ्रोम्बिन जो होता है प्रोड्यूस होता है वो लीवर के द्वारा होता है। Question number 25, number of pairs of spinal nerves that exist from the spinal cord are. जो स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा स्पाइनल नर्व्स निकलती हैं उनके कितने पेयर्स होते हैं? तो option 1 31, option B 33, option C 34 और सॉरी दोस्तों 24 एंड ऑप्शन डी 30। राइट आंसर की बात की जाए तो यहाँ पे होते हैं 31 पेयर स्पाइनल नर्व्स। यहाँ पे स्पाइनल नर्व की बात की जाती है तो 31 पेयर होते हैं। Question number 26, total number of bones in the body. Body के अंदर टोटल नंबर ऑफ बोन्स पूछा गया है कि बॉडी के अंदर टोटल बोन्स कितनी होती हैं। तो ये भी आप सभी को पता होगा, टोटल बोन होती हैं वो 206 होती हैं और न्यू बोन की बात की जाए तो वो 306 होती हैं। दोनों क्वेश्चन आपको ध्यान रखने हैं। न्यू बोन के अंदर 306 होती हैं और एडल्ट्स की बात की जा रही है यहाँ पे 206 बोन्स होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number 27, a compound within a cell nucleus that consist of a protein bound to a nucleic acid called. जो एक कंपाउंड होता है सेल न्यूक्लियस के अंदर, वो प्रोटीन से बाउंड होता है न्यूक्लिक एसिड, उसको क्या बोलते हैं? Option A nucleoprotein, option B albumin, option C glycopro glycoprotein and option D all of the above. तो यहाँ पे राइट आंसर की बात की जाए तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, जो न्यूक्लियस के द्वारा कनेक्ट होता है प्रोटीन उसको न्यूक्लियोप्रोटीन बोलते हैं। कॉमन क्वेश्चन है। Next question 28, the fibrous tissue connecting bone to bone is called. इसके अंदर पूछा गया है बोन से बोन को कनेक्ट करने वाला फाइब्रस टिश्यू क्या कहलाता है? Option A cartilage, option B tendon, option C muscles and option D ligament. तो राइट आंसर की बात की जाए तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, बोन से बोन को जोड़ने वाला लिगामेंट कहलाता है। Question number 29, the bonds that hold the antigen to the antibody combining site are. Antigen antibody को होल्ड करने वाली जो कंबाइंड साइट होती है उसको क्या बोलते हैं? Option A covalent bond, option B coordinate covalent bond, option C hydrophilic bond and option D none of the above. Right answer की बात की जाए तो यहाँ पे राइट आंसर होगा option D none of the above, इनमें से कोई सा भी नहीं होगा। Question number 30, heat regulating centre is located in. जो हीट रेगुलेटिंग सेंटर होता है वो कहाँ पे लोकेटेड होता है? Option A thalamus, option B hypothalamus, option C medulla oblongata and option D cerebellum के अंदर। तो इसका राइट आंसर होगा option B hypothalamus is the heat regulating centre. Body temperature को मेंटेन करने वाला सेंटर हाइपोथैलेमस होगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम 30 क्वेश्चन ही सोल्व करेंगे ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो के अंदर सोल्व करेंगे। मैंने पहले भी बताया वीडियो के स्टार्टिंग में भी आपको कि हम हज़ार क्वेश्चन इससे रिलेटेड सोल्व करेंगे जो कि आने वाली सभी AIIMS और अन्य भी मेडिकल नर्सिंग के जो भी एग्जाम्स होने वाले हैं उन सब के लिए इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं। तो आपको सभी क्वेश्चंस बिना स्किप के सभी वीडियो देखने हैं ताकि और नेक्स्ट वीडियोज़ के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लेना है और ऑल के नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कर लेना है ताकि आप किसी भी वीडियो को फ्यूचर में मिस ना करें। तो अभी तक के लिए आप जो भी सुने तो अगर आपको मिस्टेक लगे तो आप कमेंट में बता सकते हैं। आज के लिए इतना ही काफ़ी, नेक्स्ट वीडियो में बात करते हैं, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। Thank you, thank you so much.